च 96 नो आही कंट्रोल। अब आगे, रात का वक्त, बाथरूम। इस समय शावर ऑन था, जो अर्थ की बोल्ड पूरी नेक बॉडी को भीगा रहा था। आही जब बाथरूम के अंदर आई थी, तब वो अर्थ को अपने सामने पूरा नेक शावर के नीचे देखकर बिल्कुल चुप हो गई थी। इस समय उसे अपने बॉडी में अजीब से गर्मी का एहसास होने लगा, अर्थ की बोल्ड और हॉट बॉडी को देखकर। आही अपने होठों को बुरी तरह बाइट करते हुए खुद को कंट्रोल करके बोली, no Ahi, control your fucking fantasy. इस समय तुझे सिर्फ डेविल से सब बताना है, जिसके बाद तुम बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाएगी। कहते हुए आही की नज़रें अपने आप ही अर्थ के लोअर बॉडी पर चली जाती है, जिसे देखकर आही तुरंत अपनी नज़रें ऊपर अर्थ के फेस पर करते हुए एकदम से तेज आवाज में बोली, डेविल मेरी बात सुनिए। अर्थ जो काफ़ी देर से उसी तरह खामोश खड़ा था, वो आही की आवाज़ से उसके तरफ सीधा मुड़ते हुए खड़ा हो जाता है। आही का चेहरा एक बार फिर हीट होने लगता है। अर्थ काफ़ी ज़्यादा हॉट था, उसके मसल्स काफ़ी मजबूत थे। आही की नज़रें अर्थ के चेहरे से ज़्यादा अर्थ के नेक बॉडी पर जा रही थी, जिससे उसे अपनी बात बोलने में दिक्कत हो रहा था। आही गहरी सांस लेकर अपनी आंखें भींचते हुए बोली, mister hot, first of all आप टॉवल कैरी करिए, ऐसे मैं आपसे बात नहीं कर पाऊंगी और मैं पूरी तरह से डूशे हो जाऊंगी। आही की बात सुनकर अर्थ के चेहरे पर टेढ़ी मुस्कुराहट आ जाता है और वो उसी तरह आही के करीब बढ़ते हुए उसके गर्दन में अपने हाथों को डालते हुए उसे एक झटके में शावर के नीचे अपने करीब खींचता है। आही सीधे अर्थ के नेक ब्रॉड चेस्ट से लड़ती है और वो तुरंत अर्थ को देखने लगती है। अर्थ आही के चेहरे पर अपनी उंगलियां चलाते हुए उस पर अपनी ठंडी सांसें छोड़ते हुए बोला, इसी तरह बोलो तुम्हें जो भी बोलना है आही। आही अर्थ के करीबी से अपनी सांसें डीप होते हुए फील कर पा रही थी। शावर का ठंडा पानी उसे भीगा रहा था, पर अर्थ के बॉडी से इस समय एक आग निकल रहा था जो माहौल में गर्मी पैदा कर रहा था। आही बमुश्किल खुद को संभालते हुए अर्थ के ब्रॉड चेस्ट पर अपने दोनों हाथों को रख देती है और अर्थ की आंखों में देखते हुए धीरे से बोली, मिस्टर हॉट, मुझे आपसे एक बात बताना है जो कल रात से जुड़ी है, पर पहले आप प्रॉमिस करिए कि आप हाइपर नहीं होंगे और मुझे हर्ट नहीं करेंगे, क्योंकि आपका गुस्सा और आपसे मेरा डर ही मुझे सच छुपाने पर फोर्स करता है।
आही की बात सुनकर अर्थ उसके भीगे होठों को ध्यान से देखते हुए बोला, हम मम बताओ क्या बताना है। आही बड़े ही हिम्मत के साथ अर्थ से सबसे पहले क्लब जाने की बात बताती है और फिर ड्रिंक करने के बाद उसे अजीब सा महसूस होता है और वो वॉशरूम जाती है और फिर इसके बाद कुछ पल के लिए आही चुप हो जाती है। वहीं अर्थ आही की बातें ध्यान से सुनते हुए उसके नाइट गाउन की नॉट को खोलता है और आही को चुप देख डीप वॉइस में बोला, आगे बोलो आही, मैं सुनना चाहता हूँ। ये कहते अर्थ आही के नाइट गाउन को खोलकर धीरे से उसकी बॉडी से अलग कर देता है। आही अंडरगारमेंट्स में शावर के नीचे खड़ी आगे बोलने की हिम्मत करते हुए धीरे से कहती है, मिस्टर हॉट, उसके बाद मैं वहां से बाहर निकल रही थी, पर तभी किसी ने अचानक से मेरा हाथ पकड़ा और एक रूम में खींच लिया, जिसके बाद मैं सीधा बेड पर गिरी। उसके बाद क्या क्या हुआ मेरे साथ मुझे कुछ नहीं याद। ये कहते हुए आही की आंखों में झरझर के आंसू बहने लगते हैं। उसे बहुत गिल्ट और बुरा लग रहा था। उसने किसी स्ट्रेंजर के साथ ऐसे रात बिताई थी। अर्थ को अपने चेस्ट पर आही के गर्म आंसू फील होते हैं, जिसे महसूस कर अर्थ उसके बालों को पीछे से पकड़कर उसे ऊपर उठाते हुए उसकी आंखों में गहराई से देखते हुए बोला, you don't know Ahi who you were with that night. Ahi भीगते हुए सिसक कर बोली, अम्मा नहीं मिस्टर हॉट, मुझे कुछ नहीं पता कि वो कौन था, मुझे कुछ याद नहीं था। सुबह मैं बहुत परेशान थी मिस्टर हॉट, मैं डर गई थी। मुझे लगा था कि मैं ये बात अगर आपसे बताऊंगी तो आप कहीं मुझे मार शशश। जिस दिन तुम खत्म हुई आही उस दिन मेरा वजूद अपने आप खत्म हो जाएगा। अर्थ आही के हिल रहे होठों को अपने उंगलियों के बीच दबाते हुए उसे शावर वॉल से सटाकर ठंडे लहजे में कहा। अर्थ की आंखों में अब एक ठंडापन था और वो आही के होठों को दबाए जा रहा था। वहीं आही अर्थ की बात सुनकर और उसे अभी भी ऐसे ज़्यादा हाइपर होते ना देखना समझी में अपना सर हिलाती है। और जैसे ही कुछ कहने को हुई अर्थ उसके दोनों हाथों में अपने दोनों हाथों को फंसाते हुए वॉल पर सटा देता है। अर्थ की आंखें ठंडी लग रही थी अब, और वो आही के हाथों पर अपनी पकड़ कसता है, जिससे आही सिसक उठती है और वो अर्थ को थोड़ा डरते हुए देखने लगती है। अर्थ उसकी आंखों में एक टक देखकर ठंडे लहजे में बोला, तुम्हारी सिर्फ एक गलती है आही। उद्धरण चिन्ह। आही हकलाते हुए अर्थ से बोली, मुँह मुझे मैंने जानबूझकर नहीं किया, मुझे नहीं पता वो कौ कौन था। शसेच शश। अर्थ उसके होठों पर अपने होठ रख उसे शांत कराते हुए ठंडे लहजे में बोला।
आही बिल्कुल चुप हो गई। अर्थ बहुत करीब था उसके, जिस वजह से आही को कुछ स्टिंगिंग सा फील हो रहा था। अर्थ उसके होठों पर अपने होठ रखते हुए ही कोल्ड आवाज में बोला, गलती सिर्फ तुम्हारी इतनी है कि तुम बिना मुझसे बताए उस सो कॉल्ड क्लब में गई, और इस गलती की सजा मैं तुम्हें बहुत जल्द दूंगा। ये कहते हुए अर्थ उसके होठों को तेजी से बाइट कर लेता है, जिससे आही की दर्द से चीख निकल जाती है और उसके होठों से ब्लड आने लगता है, जो सीधे अर्थ होठों पर लग रहा था, जिसे अर्थ बेहद एग्रेसिवली सक कर रहा था। आही को इस समय अर्थ की ये बात सुनकर कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि उसने किसी के साथ रात बिताई, क्या वो गलती नहीं थी या फिर सिर्फ उसका क्लब में जाना ही गलती थी। आह, क्या क्या आप सिर्फ मेरे क्लब जाने से गुस्सा हैं? क्या आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि मैं किसी स्ट्रेंजर के साथ रात भर? आही की बातों को बीच में काटते हुए अर्थ उसके होठों से अपने होठ हटाते हुए बोला, तुमने कहा कि तुम्हें उस रात का कुछ नहीं याद, हम मम। ये कहकर अर्थ आही के नीचे के अंडरगारमेंट्स को उतारता है। आही अपने आप को स्प्रेड करती है और फिर सीधी खड़ी होते हुए बोली, न, नहीं, मुझे कुछ रिमाइंड नहीं हो रहा। कहते हुए आही एक बार फिर कल रात के बारे में याद करने लगती है। तभी अर्थ उसके पीठ पर अपने हाथ ले जाकर उसके अपर गारमेंट्स का हुक खोलता है और उसे नीचे टाइल पर गिराता है। आही अब पूरी तरह नैक्ड थी। वहीं अर्थ आही की बात सुनकर उसके बालों में अपने दोनों हाथ डालकर अपने चेहरे के करीब करते हुए धीरे से बोला, तो अब सब याद आएगा तुम्हें। आही जब तक अर्थ की बातों का मतलब समझती तब तक अर्थ उसके चेहरे को अपने से चूमने लगा। आही अर्थ के कंधे पर अपने दोनों हाथ रखती है और जैसे ही वो आंखें बंद करती है, उसे अचानक से कल का कुछ सीन इसी तरह का याद आता है कि कल बाथरूम में कोई इसी तरह उसे चूम रहा था। आही तुरंत अपनी आंखें खोल देती है और एक शॉकिंग एक्सप्रेशन के साथ अर्थ को देखती है। अर्थ उसके पूरे चेहरे को चूमते हुए पूरा लाल कर देता है, जिसके बाद अर्थ उसके होठों को अपने होठों में भरते हुए बोला, did you remember something? कहते हुए अर्थ उसे बोलने का कोई मौका नहीं देता और उसे बेहद रुड होकर चूमने लगता है। आही को आज बहुत दर्द हो रहा था अर्थ के टच से। उसके दिमाग में एक एक कर जैसे जैसे अर्थ उसके साथ कर रहा था वैसे वैसे कल रात का उसे सब धीरे धीरे क्लियर हो रहा था। पर अर्थ की हरकतें काफ़ी पैशनेट थी, जिस वजह से आही बाथरूम में स्क्रीम करने लगी और जोर जोर से आहें भरने लगी। अर्थ उसके होठों को चूमते हुए उसके अपर बॉडी के इमर्ज को बुरी तरह हर्ट कर रहा था। आही अपनी आंखें बंद किए थी। अर्थ अपने होठ उसके अमर्ज पर रखता है और उसे हर्ट करने लगता है।
आही के पैर लड़खड़ाने लगते हैं। शावर का ठंडा पानी उन दोनों की नेक बॉडी को भिगाए जा रहा था। आही के पैर अब नहीं संभलते तो वो अर्थ के वी शेप कमर पर लपेट देती है और अर्थ को पकड़ लेती है। अर्थ उसे वॉल से टिकाए उसे प्यार कर रहा था। आही पूरी तरह सेड्यूस हो चुकी थी। उसे अपने नीचे बहुत तेज स्टिंगिंग सा महसूस हुआ और वो सिस्क कर बोली, ओह, इट हर्ट्स. आही को उस शावर में भी पसीने आने लगे और वो थक कर अर्थ के शोल्डर पर अपना सर रख लेती है। कल वो नशे में थी पर आज वो अपने होश में थी, जिस वजह से उसे बिल्कुल फर्स्ट टाइम जैसा दर्द हो रहा था। आही की आंखों से आंसू बह जाते हैं और वो अर्थ के चेस्ट पर खरोचने लगती है। आही अभी कुछ सुनने की हालत में नहीं थी। अर्थ बहुत ज़्यादा वाइल्ड था और दोनों की गहरी और भारी सांसें उस वॉशरूम में गूंज रही थी। कुछ समय बाद अर्थ उसे उसी तरह बेड पर लाता है। कहते हुए आही बेड पर इधर से बाहर मोन लगती है और इसी तरह उसे करते हुए सारी रात बीत जाती है और सारी रात आही के स्क्रीमिंग की आवाज़ें रूम में गूंजती रहती है। च नाइन्टी सेवन हवस और जबरदस्ती। अब आगे, अगली सुबह, आही का रूम। बेड पर आही इस समय ब्लैंकेट से लिपटी सो रही थी। चेहरे पर टायर्डनेस साफ दिख रहा था। बेड की हालत मेस्ड अप था। वहीं आही के चेहरे को इस समय अर्थ ध्यान से देखते हुए धीरे धीरे सहला रहा था। आही के होठ बहुत नर्म और सूजे हुए थे। अर्थ उन पर अपनी पतली उंगलियों से रब करते हुए हल्की स्माइल कर रहा था। उसके चेहरे पर सुकून था, एक सेटिस्फैक्शन था। आही उसके सहलाने से कसमसाते हुए अर्थ के और भी सीने से लग गई। अर्थ उसके नेक पीठ को रब करते हुए एक टक ऊपर सीलिंग को देखने लगता है। उसकी आंखों में इस समय कुछ चल रहा था, जिसे सोचते हुए अर्थ की आंखें गुस्से से भर आईं और वो आही को कसकर अपनी बाहों में भरते हुए बोला, किसी के अंदर इतनी ताकत नहीं है आही कि वो तुम्हें मुझसे दूर कर तुम्हारे साथ गेम खेल सके। मैं पूरे कयामत तक तुम्हें अपना बनाकर रखूंगा, फिर चाहे मुझे अपनों का ही कत्ल अपने हाथों से क्यों ना करना पड़े। ये कहते हुए अर्थ की आंखों में बहुत कुछ था जिसे समझना मुश्किल हो रहा था। वो आही को ऐसे खुद में भींचे था कि आही नींद में ही कसमसा उठी और वो अपनी आंखें खोलते हुए अर्थ को देखती है। आही कुछ देर तक शांत रहती है और फिर उसके दिमाग में कल रात का सारा सीन याद आता है, जिसे याद करते ही आही के चेहरे पर अपने आप ही बड़ी सी स्माइल के साथ एक चमक आ जाता है।
और वो अर्थ के ऊपर चढ़ते हुए उसके सीने पर अपना सर रख उसे कसकर कदल करते हुए बोली, mister hot you know what, मैं अभी कितनी ज़्यादा खुश हूँ। मुझे आपने बहुत बहुत प्लीज़ किया है। मैं कल तक काफ़ी परेशान थी, मुझे डर था कि कहीं मेरे साथ किसी और। शश, नो आही, तुम्हारे साथ गलत सही अच्छा बुरा ये सब करने का हक सिर्फ मुझे है, तो मैं किसी और को तुम्हारे करीब कैसे आने दे सकता था। हम मम अर्थ शांत आवाज में आही के सर को सहलाते हुए उसकी बात काट कर बोला। आही अर्थ की बात सुनकर स्माइल करती है और फिर उसे कुछ समझ आता है और वो अपना सर ऊपर करके अर्थ की आंखों में देखते हुए बोली, पर मिस्टर हॉट मेरे ड्रिंक में किसने ड्रग मिलाया था, कौन था वो जो मेरा महसूस करना चाहता था? आही के सवाल को सुनकर अर्थ की आंखों में आग आ जाता है और वो आही पर अपनी पकड़ कसते हुए बोला, ये जिसने किया है तुम्हारे साथ आही, उसे मैं तुम्हारे सामने मारूंगा और तुम उसे उसी तरह तड़पते देखोगी जैसे उस रात तुम उस ड्रग से तड़प रही थी। वो और उसके साथ जो जो इसमें था बहुत जल्द तुम्हारे सामने आएगा। आही अर्थ की बातों में नफरत और गुस्सा महसूस कर सकती थी, जिस वजह से वो चुप हो गई और उसने कुछ नहीं कहा। कुछ देर बाद अर्थ उसे नेट अपने गोद में उठाकर बाथरूम में ले गया। कुछ समय बाद आही अपने बालों को ड्रायर से सुखाती है और फिर उसमें सीरम अप्लाई करते हुए अर्थ को देखती है, जो इस समय बालकनी में खड़ा किसी से कॉल पर बात कर रहा था। आही ने इस समय मड कलर का गिरलिश टॉप पहना हुआ था और नीचे प्लेन शॉर्ट्स डाला हुआ था। बालों को उसी तरह खुला छोड़ रखा था। आही अभी टर्न हो ही रही थी कि अर्थ की आवाज़ उसके कान में पड़ी, I have to go Ahi, तुम घर पर ही रहना है, बाहर मत जाना कहीं। ओके, अर्थ ऑर्डर भरे लहजे में कहता है, जिसे सुनकर आही बोली, मिस्टर हॉट आप कब तक आएंगे और मुझे यहाँ अब और नहीं रहना, हम मुंबई कब चल रहे हैं, मुझे कॉल लगे स्टार्ट करना है। अर्थ आही के चेहरे को सहलाते हुए बोला, I'll tell you everything Ahi, now take care, कहकर अर्थ आही के होठों को चूमते हुए रूम से बाहर निकल जाता है। आही का मन आज काफ़ी अजीब हो रहा था अर्थ के जाने से। उसे कुछ घबराहट महसूस हो रहा था। वो अर्थ से कुछ कहना चाह रही थी पर उसे कुछ वर्ड्स बोलने को मिले ही नहीं। आही अर्थ के जाते ही रूम को अंदर से लॉक करके सोफे पर बैठकर अपना फ़ोन यूज़ करने लगती है। वहीं अर्थ की ब्लैक बुगाटी का पैलेस के सामने खड़ी थी। स्टीफन कार का गेट खोलता है। अर्थ कार में बैठने से पहले कुछ पल रुक जाता है और एक नज़र ऊपर रूम के बालकनी की तरफ करता है, जिसे कुछ देर तक देखते रहने के बाद अर्थ अपने आंखों में ब्लैक शेड्स चढ़ाते हुए कार में बैठ जाता है।
और स्टीफन कार लॉक कर पैसेंजर सीट पर बैठता है और उनकी कार रफ्तार से वहां से निकल जाती है। वहीं अर्थ के जाते ही गार्डन में खड़ा अखिलेश देखते हुए शैतानी मुस्कुराहट के साथ आही के बालकनी को देखता है और मुस्कुराने लगता है। तभी रघुवेंद्र जो वहीं गार्डन के सोफे पर बैठा था वो अखिलेश के इरादे समझते हुए बोला, तुम्हें मरना है तभी तुम अपने अंदर इस हवस को लेकर आ रहे हो अखिलेश। अखिलेश रघुवेंद्र की बात सुनकर उसके तरफ देखते हुए बोला, मेरे दिमाग में ये लड़की चढ़ चुकी है और आप तो मेरी आदत जानते ही हैं कि मैं अगर चाह लूँ किसी के साथ वो सब करना तो मैं कर लेता हूँ, कोई मुझे रोक नहीं सकता। रघुवेंद्र इस बार गुस्से से बोला, गांव की लड़कियों के साथ तुम जो भी करते आ रहे हो इतने सालों से वो बात मैं दबा लेता हूँ, उसे समाज के सामने नहीं लेकर आता। पर अगर तुम उस लड़की आही के साथ वो सब करोगे तो उस बात को मैं अर्थ से नहीं छुपा पाऊंगा और ना तुम्हें उससे बचा पाऊंगा अखिलेश। अखिलेश आही के बालकनी के तरफ ध्यान से देखते हुए शैतानियत से बोला, मैंने सोच लिया है कि मुझे कैसे वो सब करना है और कैसे इस बात को दबाना है। आप बस देखते जाए मैं क्या करता हूँ। रघुवेंद्र को आज का दिन और अखिलेश की बातें दोनों ही खराब लग रहा था। वो अखिलेश को आखिर बार गुस्से से समझाते हुए बोले, अखिलेश मेरी बात समझने की कोशिश करो, अगर उसके तुम जरा भी करीब गए तो अर्थ तुम्हें जिंदा गाड़ देगा। उसकी आंखों में हम लोगों के लिए कोई इंसानियत नहीं है। अखिलेश को इस समय रघुवेंद्र की बातें सुनाई नहीं दे रहा था, बल्कि इस समय उसके चेहरे पर आही के लिए हवस साफ नजर आ रहा था। अखिलेश रघुवेंद्र की बातों को अनसुना करके वहां से पैलेस के अंदर चला जाता है। वहीं रघुवेंद्र के चेहरे पे परेशानी दिख रहा था अखिलेश को लेकर। दूसरी तरफ अखिलेश अंदर जाता है तो उसे सामने ही स्वर्णा और सुभद्रा दिखती है, जिन्हें देखकर वो कुछ सोचता है और उनके पास आते हुए बोला, आप लोग मंदिर जा रही हैं। सुभद्रा और स्वर्णा ये सुनकर ना में सर हिलाते हैं, जिसे देखकर अखिलेश बोला, पंडित जी का फोन आया था, शादी के बाद उन्हें कुछ दान करवाना है गरीबों में, तो आप दोनों को अभी जाना चाहिए। सुभद्रा ये सुनकर स्वर्णा से बोली, हाँ बहू, पंडित जी से तो हमने बात ही नहीं किया इस बारे में, तुम जाओ जाकर हमारे चलने की तैयारी करो। स्वर्णा जो अखिलेश को घूर रही थी काफी देर से, वो सुभद्रा की बात पर हामी भरती है अखिलेश के चेहरे पर भद्दी मुस्कुराहट आ जाता है। कुछ देर में वो दोनों मंदिर के ओर निकल जाते हैं। वहीं अब पूरा पैलेस खाली था, वहां अखिलेश के अलावा और कोई नहीं था। अखिलेश ने नौकरों को भी आज छुट्टी दे दिया था और अब उसकी नज़र आही के रूम पर गई और वो मुस्कुराते हुए ऊपर रूम की तरफ बढ़ गया। वहीं आही का मन आज नहीं लग रहा था। वो सोफे पर बैठी फोन में अपने पेंटिंग की रिकॉर्डेड क्लासेज देख रही थी। तभी उसका रूम नॉक हुआ। आही ने पानी मंगवाया था एक नौकर से, तो उसे लगा कि नौकर है। आही फोन सोफे पर ऑफ करके रखती है और फिर उठकर दरवाज़ा खोलती है और सामने खड़े इंसान को देखकर उसकी आंखें छोटी हो जाती है। अंकल आप यहाँ क्या कर रहे हैं? आही सामने खड़े अखिलेश को घूरते हुए बोली। अखिलेश भद्दे तरीके से मुस्कुराता है और आही को ऊपर से नीचे उस शॉर्ट्स में अजीब नज़रों से देखता है। आही को अखिलेश अच्छी वाइब नहीं आती, जिस वजह से वो खुद को ठीक करते हुए बोली, अ अंकल आपको कुछ काम था मुझसे? अखिलेश आही के रूम के अंदर अपने कदम बढ़ाते हुए बोला, हाँ बहुत ज़रूरी काम है जिसे मैं आज कई दिन से करना चाहता था, तो आज वक्त और माहौल दोनों सही मिला है तो सोचा आज ही इस काम को अपने अंजाम पर पहुंचा दिया जाए। कहते हुए अखिलेश पूरा अंदर रूम तक आ गया और और वो दरवाजे को अंदर से लॉक करने लगा, जिसे देखकर आही का गला डर से सूखने लगा। आही हड़बड़ाते हुए गेट के पास भागती है पर अखिलेश उसका हाथ पकड़कर सीधे सोफे पर धकेलता है और डोर को पूरा अंदर से लॉक कर लेता है। आही ये देखकर चिल्लाते हुए बोली, अंकल ये क्या बदतमीजी है, आप ये क्या रिडिकुलस हरकतें कर रहे हैं? कहते हुए आही के चेहरे पर अखिलेश के इरादों से डर दिख रहा था। आखिरी एक दमदार और एजेड आदमी था जिसके आगे आही बहुत ज़्यादा छोटी थी। आही अपने हाथों से सोफे पर अपना फ़ोन ढूंढने लगती है, जिसे देखकर अखिलेश उसके फ़ोन को अपने हाथों में लेकर उसे स्विच ऑफ करते हुए सीधे बैग के नीचे फेंकता है। अंकल आप आप करना क्या चाहते हैं, प्लीज़ दूर रहिए वरना मैं आपके ऊपर हाथ उठा दूंगी, भूल जाऊंगी कि आप मेरे डेविल के अंकल हैं, समझे आप? ये बोलते हुए आही गुस्से से अपने पास पड़े फ्लावर वॉश को उठा लेती है, जिसे देखकर अखिलेश हंसते हुए बोला, ये बच्चों वाली हरकतें करना बंद कर लड़की, तुझे अपने माँ और बाप के बारे में जानना था ना, खासकर तेरी माँ स्नेहा के बारे में, तो मैं तुझे कुछ राज बताता हूँ, पर उसे जानने के बाद तुझे मेरे साथ सोना होगा। हाँ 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 हाँ, अखिलेश घिनौने तरीके से हंसता है। आही अपने माँ स्नेहा के बारे में सुनकर उसे देखने लगती है।
और धीरे से बोली, मॉम के बारे में क्या पता है आपको, बताए मुझे, जानना है सब, प्लीज बताए। कहा ना कि मैं सब बताऊंगा, पर उससे पहले तुझे मेरे साथ सोना होगा और हम दोनों के बीच हुई सारी बातों को राज रखना होगा। अखिलेश आही को ब्लैकमेल करते हुए बोला, जिसे सुनकर आही का गुस्सा बढ़ गया और वो गुस्से से चीखते हुए बोली, निकल जाए मेरे रूम से, वरना मैं सबको बुलाऊंगी और आपकी बीवी को भी आपकी घटिया हरकतें बताऊंगी, चले जाए यहाँ से। कहते हुए आही चिल्लाने लगती है, पर अखिलेश उसके चिल्लाने को सुनकर हंसते हुए बोला, जितना मर्जी हो उतना चिल्लाओ, यहाँ कोई नहीं है सुनने कला, सभी बाहर है, हवेली में सिर्फ मैं और तुम हैं, इसलिए कोई फायदा नहीं आज तुम्हारे चिल्लाने का। तुम चुपचाप मेरी बात मानकर मुझे खुद को सौंप दो। आही को अखिलेश से घिन हो रही थी। अखिलेश उसके बाप के उम्र का था। आही का चेहरा नफरत और गुस्से से भर गया और वो अपने हाथ पकड़े फ्लावर वॉश को खींचकर अखिलेश के सर पर मारती है, जिसके लिए अखिलेश तैयार नहीं थे और उनका सर लगभग फट जाता है और खून बहने लगता है, जिसे देखकर अखिलेश बिल्कुल बौखला जाता है और वो एक झटके में आही का पैर पकड़ उसे खींचते हुए जमीन पर गिराता है और उसके ऊपर आ जाता है। आही ये देखकर खुद को छुड़ाने की पूरी कोशिश कर रही थी। अखिलेश उसके हाथों को पकड़कर उसके पैरों को अपने पैरों से दबा लेता है। आही का चेहरा डर से भरा हुआ था। वो खुद को जब छुड़ा नहीं पाती तो अपना सर तेजी से अखिलेश के सर पर मारती है, जिससे अखिलेश थोड़ा रुक जाता है और अगले ही पल आही उसे पीछे धक्का देते हुए उठकर खड़ी हो जाती है और भागते हुए दरवाजे के पास जाती है, पर तभी अखिलेश उसे पीछे से पकड़ लेता है। आही के हाथ ऊपर पहुंचते पहुंचते रुक जाते हैं। अखिलेश उसे एक बार फिर पीछे बेड पर गिराता है और आही की सांस अटक जाती है। अखिलेश उसके ऊपर आकर उसके शोल्डर के कपड़े फाड़ डालता है। आही चीख पड़ती है और वो अखिलेश को खुद से दूर धकेलने लगती है। अगले ही पल अखिलेश उसके कपड़े पूरे फाड़ने लगता है। आही से अब ये सब टॉलरेट नहीं हुआ। आही मुश्किल से अपने टेबल पर रखे नाइट लैंप पर ले जाती है और उसे मुश्किल से अपने हाथों में लेकर सीधे अखिलेश के सर पर तोड़ती है। अखिलेश का सर एकदम से सुन्न पड़ जाता है। वो कुछ देर के लिए रुक जाता है, जिस बीच आही सिसकते हुए जल्दी जल्दी बेड से उठती है और सीधे दरवाजे को खोलकर रूम से बाहर भागती है। पर आज घर में कोई नहीं था, पूरा पैलेस खाली था। आही चिल्लाते हुए सबको आवाज लगा रही थी, पर कोई सुनने वाला नहीं था। तभी खून से लथपथ पीछे से अखिलेश आही के करीब आने लगता है। अखिलेश आही को अब जान से मार देना चाहता था। आही भागते हुए नीचे जाती है। नीचे भी कोई नहीं था। आही काफी ज्यादा डरी हुई थी। अखिलेश उसके करीब बढ़ता है और आही को वहीं नीचे हॉल के फर्श पर गिरा देता है और उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करने लगता है। आही चिल्लाते हुए आवाज लगा रही थी। अखिलेश उसके ऊपर के कपड़े फाड़ देता है, जिसे देखकर आही का दिल डर से बैठने लगता है और तभी अचानक से उस पैलेस का गेट एक झटके में बेहद तेजी से खुलता है, जिसकी आवाज़ से अखिलेश उस तरफ देखने लगता है और आही भी तुरंत उस तरफ देखने लगती है। क्या कर लेगा अखिलेश आही के साथ जबरदस्ती? कौन आया है वहाँ? क्या बचा लेगा वो आही को? क्या होगा अब अखिलेश के चैप्टर का द एंड. च 98 अर्थ की हैवानियत और घिनौना अंजाम। अब आगे एक तेज बैंग की आवाज़ से उस पैलेस का मैं दूर खुलता है और अखिलेश थोड़ी देर के लिए उस तरफ देखने लगता है। आही भी उस आवाज़ को सुनकर मुश्किल से उस तरफ देखती है और गेट पर खड़े इंसान को देखकर उसकी आंखों में आंसुओं का सैलाब आ जाता है। वहीं गेट पर खड़ा अर्थ इस समय आही को देखे जा रहा था। अर्थ की आंखें इस समय बेजान थी और वो अपनी जगह अभी बस खामोश खड़ा था। आही की हालत देख अर्थ के आंखों के सामने ऐसा मंजर आया। एक औरत एक अंधेरे कमरे के फर्श पर लेटी चिल्ला रही थी। उसके ऊपर एक आदमी था जो उसके साथ जबरदस्ती कर रहा था। उस औरत के शरीर से हल्का खून निकल आ रहा था और वो औरत उस आदमी की हैवानियत से तड़पते हुए चिल्ला रही थी। उसी रूम के एक टेबल के नीचे एक छोटा सा लड़का बैठा था, जिसके हाथ पैर बंधे हुए थे और उसकी आंखों में डर और आंसू था और वो लड़का अपनी आंखों के सामने उस औरत के साथ ये सब होता देख रहा था। वो लड़का छूटने की कोशिश कर रहा था, वो उस औरत के पास जाने के लिए तड़प रहा था, पर उसे बांध कर रखा गया था और तभी वो औरत एक तेज चीख के साथ बेहोश हो जाती है, जिससे अर्थ प्रेजेंट टाइम में अपनी आंखें तुरंत बंद कर लेता है और उसका शरीर अब एक अलग गुस्से वाली एनर्जी से ट्रेम्बल कर रहा था।
अर्थ अपनी आंखें एक झटके में खोलता है और अर्थ की आंखों में अब खून उतर आता है। वो अपने भारी कदम तेजी से उस तरफ बढ़ाते हुए दहाड़ते हुए बोला, इस बार नहीं होगा वो जो सालों पहले हुआ था। चीखते हुए अर्थ एक तेज लात सीधे अखिलेश के चेहरे पर मारता है, जिससे अखिलेश दूर गिरते हुए सीधे टेबल से जा लगता है। आही तुरंत उठने की कोशिश करती है। वहीं अर्थ आही को वैसे ही छोड़ अखिलेश के पास जाकर एक और लात अखिलेश के प्राइवेट पार्ट पर मारता है। अखिलेश की दर्द से भरी चीख पूरे पैलेस गूंज पड़ती है, जिसे बाहर गार्डन में बैठे रघुवेंद्र सुन सकता था। रघुवेंद्र के चेहरे पर शिकन था। रघुवेंद्र अपने पसीने को साफ करते हुए बोला, मुझे किसी भी तरह अर्थ को रोकना होगा, मैं अपने बेटे को नहीं खो सकता। मुझे ये सब रोकना होगा, वरना अर्थ उसे मार डालेगा। कहते हुए रघुवेंद्र अब जाके अपने चेयर से उठता है और अपने लड़खड़ाते कदमों से पैलेस के अंदर बढ़ते हैं। वहीं अखिलेश खून से लथपथ कराह रहा था। अर्थ की आंखों दहक रही थी जहां कोई इंसानियत नहीं दिख रहा था। अर्थ अखिलेश की आंखों में देखते हुए उसके बालों को पीछे से कसकर पकड़ते हुए अपने दांतों को भींचकर तेज से बोला, बहुत शौक है आपको इज्जत से खेलने का चाचा जी, तो अब आज आपके इज्जत के साथ मैं खेलूंगा। कहते हुए अर्थ अखिलेश के सर को वहीं टेबल पर पटक देता है, जिससे अखिलेश की चीख निकल पड़ती है। अखिलेश अर्थ के बातों को सुनकर कराहते हुए बोला, अ अर्थ, आप आपके चाचा है हम, आप हमें नहीं मार सकते। इतनी जल्दी मैं आपको मारूंगा ही नहीं चाचा जी। पहले मैं आपके अंदर की हवस वाली गर्मी को हमेशा के लिए शांत करूंगा, उसके बाद आप चैन से मरिएगा। अर्थ अपने दांतों को चबाते हुए एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोला। अर्थ की आंखों से आग बरस रहा था। उसका ऑरा हद से ज्यादा खतरनाक और अजीब हो गया था। अर्थ अपने कोट को वहीं उतार कर बिना देखे आही के ऊपर फेंकता है और अपने कफलिंग के स्लीव को फोल्ड करते हुए अखिलेश को डेविल वे में देखता है और फोन को निकाल के किसी को कॉल करता है और उस पर कुछ बोलता है। वहीं आही अर्थ के कोट को पहनकर कांपते हुए वही चुपचाप खड़ी हो जाती है। अर्थ जैसे ही कॉल कट करता है, वैसे ही डोर से स्वर्णा और सुभद्रा चीखते हुए अंदर आती है। सुभद्रा अपने बेटे अखिलेश की ऐसी दर्दनाक हालत देख बोली, अखिलेश ये क्या हुआ आपको? किसने किया आपके साथ ऐसा? अखिलेश अपने मां को देख उसके पास नीचे खिसकते हुए जाने लगा कि तभी अर्थ के गार्ड्स अंदर आए और उन लोगों ने सुभद्रा और स्वर्णा को पकड़ लिया और उन्हें अखिलेश से दूर कर दिया। और तभी अर्थ गुर्राते हुए उन सभी से बोला, कोई भी इनके करीब नहीं आएगा।
वरना मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगा। स्वर्णा रोते हुए अर्थ से बोली, अर्थ प्लीज हमारे पति को छोड़ दीजिए, अगर उनसे कोई गलती भी हुई है तो भी वो आपसे माफ़ी मांग लेंगे, पर प्लीज़ उन्हें ऐसी कोई सजा मत दीजिए जिससे कि मैं इस उम्र विधवा बनकर रहूं। अर्थ को आज जैसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। उसकी आंखें खून जैसी लाल थी। वो इस समय सिर्फ अखिलेश को देखे जा रहा था। वहीं रघुवेंद्र अखिलेश की ऐसी हालत पर अर्थ के आगे आने लगते हैं, पर अर्थ के गार्ड्स भी उन पर गन पॉइंट कर लेते हैं, जिसे देखकर रघुवेंद्र तिलमिलाते हुए बोले, अर्थ रिश्तों की मान मर्यादा आप भूल चुके हैं क्या इस लड़की के पीछे? आही की आंखों से आंसू बह रहे थे। वो रघुवेंद्र को दर्द से देखने लगती है कि अभी भी उसे ही गलत समझा जा रहा था। वहीं अर्थ रघुवेंद्र की बात सुनकर शैतानी तरीके से जोर जोर से हंसता है और फिर एकदम से चुप होकर दांत पीसते हुए जोर से बोला, दादाजी आप मुझे रिश्ते की मान मर्यादा समझा रहे हैं, सीरियसली आप, जिसने आज तक खुद अपने बेटों को इज्जत करना नहीं सिखाया। दादाजी आप मुझे नहीं रोक सकते, मैं आज ऐसे घिनौने रिश्ते की मान मर्यादा को तोड़ता हूँ। ये कहकर अर्थ गेट की तरफ ठंडी नजरों से देखता है। वहां से कदमों की आवाज आने लगती है, जिससे सभी उस तरफ देखने लगते हैं। वहां से तीन लंबे चौड़े आदमी अंदर आ रहे थे। सभी को उन्हें देख कुछ समझ नहीं आ रहा था। अर्थ अपने पैंट की पॉकेट में दोनों हाथ डालते हुए उन आदमियों को ऑर्डर देते हुए सख्ती से बोला, इनके अंदर बहुत गर्मी है, उसे हमेशा के लिए शांत कराओ। अखिलेश उन आदमियों को देख डर से कांपने लगता है। स्वर्णा, सुभद्रा, रघुवेंद्र तीनों उन आदमियों को देखे जा रहे थे। आही को कुछ समझ नहीं आ रहा था। अर्थ के चेहरे पर डेंजरस एक्सप्रेशन थे। तभी वो आदमी एक बार और अर्थ को देखते हुए आसपास देखते हैं, जिसे देखकर अर्थ उन पर चिल्लाते हुए बोला, as I said, do right now you bloody rascal. पूरा पैलेस कांप उठा अर्थ के चिल्लाने पर। आही भी बिल्कुल सिकुड़ गई। वहीं वो तीनों आदमी तुरंत नीचे झुकते हुए अखिलेश के कपड़े निकालने लगे। अखिलेश चीखते हुए उन्हें रोकने की कोशिश कर रहा था, पर वो आदमी उनकी एक नहीं सुनता। और कुछ ही देर में अखिलेश पूरी तरह नैक्ट सभी के सामने थे। आही तुरंत अपनी नजरें घुमा लेती है। उन्हें ऐसे देख तो वही रघुवेंद्र चिल्लाते हुए बोले, अर्थ बहुत गलत कर रहे हैं आप। कल की आई लड़की की वजह से आप अपनी हद पार कर रहे हैं। तभी अर्थ उन गार्ड्स को सर्द नज़र से देखता है। वो गार्ड्स तुरंत सुभद्रा को कमरे में लेकर जबरदस्ती चले जाते हैं।
पर स्वर्णा वहीं रोते हुए वो सब देख रही थी। अर्थ रघुवेंद्र की बातों को सुनकर स्टोन वे में बोला, अभी तो आप अपने बेटे को सिर्फ तड़पते देख रहे हैं, कुछ ही देर में तो ये मर भी जाएंगे, फिर आप खुद को कैसे संभालेंगे दादाजी? कहते हुए अर्थ शैतानी तरीके से मुस्कुराता है। वहीं वो आदमी अखिलेश के कपड़े निकालने के बाद खुद के कपड़े निकालते हैं, जिसे देखकर अर्थ टर्न होते हुए आही को अब देखता है। आही से सर टिकाए रो रही थी। अर्थ उसके करीब जाकर उसके कान में ठंडे लहजे में बोला, तुम देखना नहीं चाहोगी आही? आही उसी तरह सिसकते हुए नामे सर हिलाती है। अर्थ फिर वापस अखिलेश की तरफ टर्न होते हुए ठंडे लहजे में बोला, बहुत शौक है आपको अपनी बेटी की उम्र के लड़कियों के साथ हवस मिटाने का, तो अब आप अपने हवस को अपने बेटे के उम्र के लड़कों के साथ मिटाकर पूरी तरह खुद शांत करेंगे। ये सुनते ही स्वर्णा वहीं फ्लोर पर बेहोश होकर गिर पड़ती है, जिसे अर्थ एक नज़र देख पूरी तरह इग्नोर कर देता है। वहीं रघुवेंद्र अपनी आंखें नीचे कर लेते हैं, क्योंकि सामने का नज़ारा हद से ज़्यादा घिनौना और हैवानियत भरा था जो कोई देखता सहन ना कर पाता। आही को अखिलेश के सेक्सुअली दर्द से कराहने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। तीनों आदमी अखिलेश के साथ दरिंदगी कर रहे थे। अखिलेश दर्द से बुरी तरह तड़प रहा था। उसके हाथ पैर को बांध दिया गया था। अर्थ नजरें एक बार भी अखिलेश से नहीं हटी थी। वो अखिलेश को तड़पता देख सुकून भरी आवाज में रघुवेंद्र से बोला, मैंने आपको पहले ही वार्न किया था दादाजी कि आप अपने बेटे के हवस को काबू में कर लीजिए, पर आप शायद भूल गए थे कि मैं अब बड़ा हो चुका हूँ। मैं अब किसी को भी अपने पैरों तले रौंद सकता हूँ। कहते हुए अर्थ अखिलेश को बुरी तरह देखता है, जिसके मुंह से अब उल्टियां होने लगी थी उन सबको बर्दाश्त करते हुए। अखिलेश बुरी तरह कराह रहा था, चीख रहा था, तड़प रहा था, जिसे आही सुनकर बिना मुड़े ही अर्थ के हाथों को कसकर पकड़ लेती है। उसे ये सब सुना नहीं जा रहा था। अर्थ उसके हाथों को टाइट पकड़ते हुए सामने देखता है। एक आदमी अखिलेश से दूर होता है तो दूसरा आदमी उसके पास आता है। आह आह ब बच बचा लो, अब मैं मर जाऊंगा, डैड हेल्प आहे। अखिलेश तेज तेज कराहते हुए बुरी तरह बोल रहा था। रघुवेंद्र टूटते हुए वही जमीन पर घुटनों के बल बैठ गया, पर वो आदमी नहीं रुके। अर्थ की आंखों में हैवानियत दिख रहा था। माहौल बहुत ही गंदा और भयानक हो चुका था। लगातार कराहने की आवाज़ें आ रही थी। इसी तरह एक घंटे बीत जाते हैं और अब अखिलेश की आवाज़ें घुटने लगी थी और देखते ही देखते ही अखिलेश की आंखें बंद हो जाती है।
जिसे देखकर अर्थ सख्ती से जोर से बोला, इतनी जल्दी आपको नहीं मरना है चाचा जी, अभी तो हवस शांत हुई है, अभी आगे और टॉलरेट करना है आपको। कहते हुए अर्थ अपने गार्ड्स को इशारा करता है। गार्ड्स आगे आकर बिना कपड़ों के पड़े अखिलेश को चेक करते हैं और एक गार्ड बोला, इनकी सांस बंद हो रही है बॉस, ये अब ज़्यादा समय तक जिंदा नहीं रह पाएंगे। अर्थ ये सुनकर टेढ़ा मुस्कुराता है और सुकून के साथ बोला, गार्डन में इनके लिए चिता की सेज लगाओ, आज ही मैं इनका अंतिम संस्कार करूंगा। अर्थ की बात सुनकर रघुवेंद्र की सांसें भारी हो जाती है और वो अपने सीने पर हाथ रख लेते हैं। उन्हें सीने में दर्द होने लगा और गार्ड्स अखिलेश को वहां से गार्डन में ले जाते हैं। वो आदमी अपने कपड़े पहनकर वहां से चले जाते हैं। तभी अर्थ को आही की पकड़ ढीली महसूस हुई और वो अपना सर घुमाते हुए जैसे ही आही को देखता है, आही बेहोश होकर अर्थ की बाहों में झूल जाती है। अर्थ उसके कमर से पकड़ उसे होल्ड कर लेता है। वहीं रघुवेंद्र को हार्ट अटैक आ जाता है और वो तड़पते हुए जमीन पर गिरते हैं। अर्थ एक नज़र उन्हें देखकर आही को अपने गोद में उठाकर सीधे ऊपर रूम में चला जाता है। वहीं गार्ड्स तुरंत रघुवेंद्र और स्वर्णा को हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। उनका जिंदा रहना अभी शायद जरूरी था। च 99 you're close to me Ahi. अब आगे गार्डन में चिता सजाई जा रही थी। दहशत का माहौल बना था। तो वहीं ऊपर आही के रूम में अर्थ इस समय आही का हाथ थामे बेड पर उसके करीब बैठा था। आही अब होश में थी पर वो इस समय सो रही थी। अर्थ की आंखों में भरी आग अभी शांत नहीं हुई थी। उसकी नजरें इस समय आही के चेहरे पर टिकी थी, जबकि वहीं आही का चेहरा पूरा पीला पड़ा हुआ था। अर्थ आही के हथेलियों को अपने होठों पर लगाए उसे धीरे धीरे सहला रहा था। तभी आही का शरीर अचानक से कांपने लगता है और आही नींद में ही डर से कसमसाने लगती है। अर्थ ये देखते हुए आही के हाथ पर अपनी पकड़ कसते हुए आही के चेहरे को धीरे धीरे सहलाते हुए स्लो वॉइस में बोला, Shush, don't scare my little fairy. You are close to me. Dot now, feel safe my fairy. कहते हुए अर्थ ड्रॉ से एक इंजेक्शन निकालता है और उसे आही के आर्म में लगा देता है, जिससे आही कुछ ही देर में बिल्कुल शांत हो जाती है और गहरी नींद में चली जाती है। उसके नींद में जाते ही अर्थ की आंखें फिर दहक उठती है।
और वो अपने जगह से उठते हुए किसी को कॉल करते हुए बेहद गुस्से में बोला, उन्हें अभी जिंदा रखो, अभी उनका और तड़पना बाकी है, इतनी आसान मौत नहीं मिलनी चाहिए उन्हें। उद्धरण चिन्ह। वहीं नीचे स्टीफन जो चिता को पूरा सजा चुका था, वो कॉल कट करते हुए एक नज़र अखिलेश को देखता है जिसके खुले शरीर पर इस समय मात्र सफ़ेद कपड़ा था और उनकी हालत भयानक थी और वो बस कुछ ही समय में मरने वाला था, जिसे देखकर स्टीफन गहरी सांस लेकर गार्ड से बोला, असर चाहते हैं कि इन्हें अभी और टॉर्चर करना है तो इनके सांसें थमने से पहले इन्हें कॉटेज में ले चलो और हमारे पर्सनल डॉक्टर को कॉल करके बुलाओ। मैं अभी उन तीनों आदमियों को वापस बुलाने जा रहा हूँ। कहते हुए स्टीफन उन आदमियों को कॉल करता है जो कुछ समय पहले वहां से गए थे। तभी गार्ड्स का हेड स्टीफन से चिता देखकर बोला, फिर सर इस चिता का क्या करेंगे? आने वाले सात दिन इन्हें वही टॉर्चर झेलना है जिसके बाद इसी चिता पर इनका अंतिम संस्कार होगा। असर का कहना है कि इन सात दिनों में चिता को इसी तरह इसी गार्डन में ऐसे सजाए रखा जाएगा। स्टीफन ये बोलते हुए एक नज़र अखिलेश को देख वहां से चला जाता है। तो वही गार्ड्स अखिलेश को वहां से ले जाते हुए उसकी हालत देख आपस में बोले, इनकी हालत देखकर तो नहीं लगता कि ये असर के सात दिन वाले टॉर्चर को झेल पाएंगे, कहीं उससे पहले ही ये मर ना जाएं। उसकी बात सुनकर सभी हाँ में सर हिलाते हैं क्योंकि अखिलेश की बचने की हालत दूर दूर कहीं नहीं दिख रहा था। वहीं दूसरी तरफ लाइफलाइट हॉस्पिटल, इस समय रघुवेंद्र का इलाज हो रहा था तो वहीं स्वर्णा अभी भी बेहोश थी जिसका इलाज डॉक्टर कर रहे थे। धनुष वही चेयर पर साहिल के साथ बैठा उन्हें ही ग्लास डोर से देख रहा था। धनुष के चेहरे पर इस समय मिक्सड इमोशन थे। वहीं साहिल उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, मिस्टी को अभी इस बारे में मैंने कुछ नहीं बताया क्योंकि अगर उसे इन सब के बारे में अभी पता चलेगा तो वो खुद को संभाल नहीं पाएगी और मेंटली डिप्रेस हो जाएगी। धनुष साहिल की बात सुनकर गहरी सांस लेकर बोला, सही किया आपने साहिल भाई। ये कहकर वो आगे बोला, मुझे कभी नहीं लगा था कि एक ऐसा दिन आएगा जब सिंह राजावत खानदान पूरा टूटकर बिखर जाएगा। ये कहते हुए धनुष अपना सर नीचे कर लेता है। साहिल उसे समझते हुए उसका कंधा थपथपाते हुए बोला, बुरे लोगों का अंत बुरा ही होता है धनुष, और अभी तो सिर्फ उनके साथ ऐसा हुआ है। तुम तो जानते हो ना कि अर्थ के बदले की आग में पूरा सिंह राजावत खानदान जलेगा।
धनुष ये सुनकर बेहद मायूस होकर अपना सर हिलाता है और बोला, दुनिया वालों से लड़ने में डर नहीं लगता, उनकी जान लेने में ज़रा भी डर नहीं लगता, पर जब जब खुद के परिवार पर बात आती है तो मैं कमज़ोर हो जाता हूँ साहिल भाई, जबकि मैं भी तो अर्थ भाई का ही भाई हूँ ना, मेरे भी रगों में उन्हीं का खून बहता है, फिर उनमें और मुझ में इतना अंतर क्यों है, वो कैसे इतनी मजबूत है अपने इमोशन से। उद्धरण चिन्ह। साहिल की आंखों में एक पल के लिए कुछ आता है धनुष की बातें सुनकर, पर साहिल वापस से उस आए हुए भाव को छुपाते हुए धनुष को कंधे से पकड़ते हुए बोला, तुम्हें अभी अर्थ के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता, वो आज जो इस समय फेलिंगलेस बना है उसके पीछे कई राज हैं जिनसे वो शायद ही कभी किसी को रूबरू होने देगा, पर एक बात तुम याद रखना धनुष, तुम अर्थ के भाई हो, तुम हमेशा उसके साथ खड़े रहोगे, कभी किसी के बहकावे में आकर उसके अगेंस्ट नहीं खड़े होगे। धनुष साहिल की बातें समझने की कोशिश करते हुए बोला, साहिल भाई मैं जानता हूँ ये सब और मैं कभी भाई के खिलाफ नहीं जाऊंगा, आप मुझे ऐसे क्यों बोल रहे हैं? साहिल उसकी बात सुनकर खुद को रोकते हुए फिर गहरी सांस छोड़ते हुए बोला, मैं बस तुम्हें बता रहा था कि अधिकतर इंसान किसी ना किसी लालच में अपने भाई का ही दुश्मन बन बैठता है, जो कि ये उसकी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होती है। धनुष साहिल की बात पर नामे सर हिलाकर बोला, नहीं मैं अपने भाई के हमेशा साथ खड़ा रहूंगा, उनके खिलाफ नहीं। साहिल ये सुनकर बस उसे ध्यान से देखता है। वहीं पैलेस में अर्थ इस समय वॉशरूम से शावर लेकर बाहर आता है। अर्थ की आंखें अभी भी लाल थी। वो एक नज़र आही को देखता है जो अभी भी सो रही थी। अर्थ क्लोजेट में चला जाता है। कुछ देर बाद अर्थ अपने हाथों में वेट टिश्यू पेपर लेकर आही के करीब बैठा था। आही की बॉडी को इस समय अर्थ ने नेक्ट कर रखा था। आही बिना कपड़ों के अर्थ के सामने बेड पर लेटी गहरी नींद में थी। अर्थ आही के हर एक बॉडी पार्ट को धीरे धीरे क्लीन करने लगता है। अर्थ जैसे जैसे आही के बॉडी को क्लीन करता उसकी आंखों में बार बार अखिलेश का उसके करीब होने वाला मंजर आता, जिससे अर्थ काफ़ी अग्रेसिवली उसे क्लीन करता। करीब दो घंटे तक अर्थ आही को साफ करता है। इस बीच आही कसम सा कर वापस से सो जाती। अर्थ आही को क्लीन करने के बाद उसके चेहरे और बॉडी को स्लोली स्निफ करता है, जहां से अब उसे अपनी फ्रेग्रेंस आती है। अर्थ डीप एक्सप्रेशन के साथ आही को उसका नाइट गाउन पहनाता है।
जिसके बाद वो आही के चेहरे को अपने होठों से चूमने लगता है। आही का चेहरा वापस से नॉर्मल होने लगता है। अर्थ अपनी सांसें आही के चेहरे पर छोड़ते हुए गहरी आवाज में बोला, बहुत जल्द ये सारा खेल खेत हो जाएगा आही, जिसके बाद मैं तुम्हें सबसे दूर लेकर चला जाऊंगा, जहां किसी की बुरी नजरें तुम पर नहीं पड़ेगी। आही कहकर अर्थ कुछ सोचते हुए डीप स्माइल करता है। वहीं आही अर्थ से पूरी तरह लिप जाती है। दूसरी तरफ मुंबई में राठौर मेंशन में स्टडी रूम, सिराज गुस्से से अगस्त्य का कॉलर पकड़ते हुए बोला, अगस्त्य मैंने तुमसे कहा था कि तुम मेरी बेटी से असर के इरादों के बारे में बात करोगे और उसे असर की सच्चाई बताओगे, पर तुमने क्या किया? तुमने मेरी बेटी के साथ इतना घिनौना काम किया नशे में। कहते हुए सिराज गुस्से से चिल्लाते हैं, जिसे सुनकर अगस्त्य शैतानी मुस्कुराहट के साथ बोला, देखिए अंकल, एक ना एक दिन आप मेरे ससुर जी बनने ही वाले थे, तो इसमें गलत क्या हुआ अगर मैंने अपनी होने वाली बीवी के साथ शादी से पहले रात गुजार ली। अगस्त्य यही सिराज गुस्से से अगस्त्य पर चीखता है, तो महेश उसे पीछे से पकड़ते हुए उसे शांत कराते हुए बोला, भाई साहब हम आराम से बात करते हैं, आपको इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए। महेश तुम्हें पता भी है इसने मेरी बेटी के इज्जत के साथ खेला है, इसने नशे की हालत में उसके साथ। सिराज गुस्से से ये बोलते बोलते वही सोफे पर हल्की सांसें भरते हुए बैठ जाते हैं। वहीं अगस्त्य बिल्कुल नॉर्मल दिख रहा था, उसके चेहरे पर शैतानियत था। वो सिराज को ऐसे देख अब थोड़ा एक्ट करते हुए बोला, अंकल सबसे पहली बात आपने मुझे अपनी बेटी के लिए पसंद किया था और मैं यहाँ आपके काम से ही आया हूँ। आपको असर से बदला चाहिए और मैं भी उससे अपना कुछ पुराना हिसाब चुकाना चाहता हूँ। अंकल हम दोनों के रास्ते भी एक हैं और मंजिल भी एक है, तो इसमें हमें साथ मिलकर चलना होगा, ऐसे आपस में लड़कर कुछ नहीं होगा। महेश सिराज को पानी का ग्लास देते हुए अगस्त्य की बातों पर हामी भरता है। सिराज अपने गुस्से को शांत करते हुए अगस्त्य को देखता है, जो काफी शरीफ लग रहा था इस समय। सिराज उसे देखकर बोला, मैंने अभी अपनी बेटी के साथ वो समय नहीं बिता पाया हूँ जो मैं बिताना चाहता हूँ, इसलिए तुम बस उसे असर से दूर कर मेरे पास लेकर, बाकी तुम अभी मेरी बेटी से दूर रहोगे जब तक कि मैं तुम दोनों की शादी नहीं करा देता। अगस्त्य ये सुनकर गुस्से से अपनी आंखें बंद कर लेता है और फिर नॉर्मल हंसते हुए बोला, जी अंकल जैसा आप कहें, पर एक बात आप मेरी याद रखना, आप अपनी कही बातों से मुकर नहीं सकते। आही को आपने मुझे सौंपने का बोला है तो आही मेरे पास ही आनी चाहिए अंकल, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप मुझे अच्छे से जानते हैं।
मैं आगे क्या करूँगा? सिराज उसकी बात सुनकर उसे ध्यान से देखता है और फिर बोला, मैं अपने वादे से कभी पीछे नहीं हटूंगा। ये सुनते ही अगस्त गंदे तरीके से मुस्कुराता है और वो तीनों कुछ प्लान डिस्कस करने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ पैलेस में अर्थ इस समय आही को अपने सीने से लगाए वहीं बेड पर लेटा था। आही उसके सीने से लिपटी हुई थी। अर्थ उसके बालों को सहलाते हुए ऊपर सीलिंग को देखे जा रहा था। अर्थ के चेहरे पर एक मिस्टीरियस भाव था। वो आही को और भी ज्यादा खुद में समेटते हुए अपनी आंखें बंद कर लेता है। आने वाले सात दिन अखिलेश के सबसे बुरे और कठोर दिन होने वाले थे। चिता को उसी तरह अभी भी सजाया गया था, जिसे सात दिन बाद अखिलेश की मौत होने पर ही हटाया जाने वाला था। रघुवेंद्र इस समय होश में आ चुके थे, पर अखिलेश के गम में वो अभी चलने के लायक नहीं थे और उन्हें अभी वहीं हॉस्पिटल में रखा जाने वाला था। स्वर्णा की मेंटल हेल्थ कुछ ठीक नहीं लग रहा था और उनके दिमाग का इलाज अब चल रहा था। अखिलेश के ऐसे हालत के बाद धनुष और साहिल वहीं हॉस्पिटल में ही थे, तो वहीं सुभद्रा अभी पैलेस में अपने कमरे में सदमे में बैठी हुई थी। आने वाले दिन उनके लिए बहुत बुरे थे। अगली सुबह आही का रूम च वन हंड्रेड सेवन डेज टॉर्चर। अब आगे इसी तरह समय बीत रहा था। इस बीच आही खुद को संभाल रही थी क्योंकि हर लड़की के लिए ये बहुत बड़ी बात थी, जिसके बाद उस संभलना मुश्किल होता था। पर अर्थ की वजह से आही काफ़ी जल्दी खुद को उन सब बातों से निकाल पा रही थी। रघुवेंद्र हॉस्पिटल से पहले आ चुके थे, पर उनकी हालत अभी भी ज़्यादा ठीक नहीं था। तो वही स्वर्णा की दिमागी हालत अभी भी खराब थी, जिस वजह से उन्हें वहीं रखा गया था। धनुष और साहिल यहीं उदयपुर में थे, जबकि मिस्टी को अभी तक कुछ भी नहीं बताया गया था। इन सात दिनों में अखिलेश को हर रात बदबतर सजा मिलती रही और अखिलेश की हालत ऐसी हो गई थी कि वो अब मर जाना चाहता था। उसे खुद के शरीर से घिन आ रही थी, पर उसकी सांस बीच में अटकी हुई थी। वो ना तो जिंदा रह पा रहा था और ना ही मर पा रहा था। लगातार सात दिनों के टॉर्चर को झेलते झेलते आखिर में सबको पता चला कि अखिलेश अपनी आखिरी सांसें ले चुका है और अब उसकी डेड बॉडी को पैलेस ले आया जा रहा था। आठवां दिन रात का वक्त, गार्डन एरिया। इस समय चिता पर अखिलेश को लिटाया जा रहा था। सुभद्रा के रोने की आवाज़ें आ रही थी, जो वहीं गार्डन में खड़ी अखिलेश को देखकर रोए जा रही थी। वहीं रघुवेंद्र भी आज काफी टूटे हुए नजर आ रहे थे। वो भी इस समय गार्डन में बैठे एक टक चिता पर लेटे अपने बेटे को देखे जा रहे थे।
धनुष साहिल वहीं चुपचाप खड़े थे। इन सबसे अलग अर्थ इस समय अपने पैंट के पॉकेट में एक हाथ डाले और दूसरे हाथ में आही का हाथ कसकर पकड़े चिता के आगे खड़ा था। आही अब ठीक हो चुकी थी, पर अखिलेश को देख उसका चेहरा वापस से उतर चुका था। तभी चिता को आग देने के लिए बुलाया जाता है। साहिल एक नज़र अर्थ को देखता है। अर्थ उसे देखकर धनुष को देखता है और फिर आही को लेकर उस चिता से दूर हट जाता है। इस समय उसके चेहरे के भाव बेहद कठोर थे। तो वहीं साहिल कुछ समझते हुए धनुष के आगे मशाल करते हुए बोला, लो तुम आग दे दो। तुम्हें पता है कि अर्थ उन्हें नहीं देगा। धनुष ये सुनकर फिर हामी भरता है और मशाल को लेकर अखिलेश के पास आता है। धनुष को इस समय बहुत अजीब और अंदर ही अंदर बुरा लग रहा था, पर आही के साथ अखिलेश ने जो किया उसके बाद धनुष उन्हें बिना भाव के देखते हुए उन्हें आग देता है और दूर हट जाता है। कुछ ही देर में वहां अखिलेश की चिता भयानक तरीके से जलने लगती है। आही कसकर अर्थ के सीने से लग जाती है। तो वही सुभद्रा जोर जोर से ये देखकर रोते हुए बोली, सालों पहले इन्हीं आंखों से अपने बड़े बेटे और बहू की चिता जलते देखा और अब मेरे कर्म इतने खराब है कि अपने छोटे बेटे की चिता भी ऐसे ही जलते देख रही हूँ। भगवान अब तो मुझे मौत दे दो, अभी और क्या क्या दिखाना बाकी रह गया है। रघुवेंद्र अपना सर नीचे किए चुपचाप बैठे हुए थे। तो वही धनुष आके सुभद्रा को संभालता है और उन्हें पकड़ते हुए अंदर पैलेस में ले जाता है। आही जो सुभद्रा की बातें सुन रही थी, वो धीरे से अर्थ के चेहरे को देखकर बोली, मिस्टर हॉट, क्या ये सब मेरी वजह से हो रहा है? आही के सवाल पर अर्थ चिता से अपनी नजरें बिना हटाए इमोशन लेस होकर बोला, आही बुरे काम का नतीजा हमेशा बुरा होता है, फिर इसकी वजह कोई भी हो, और आज यहाँ जो भी हो रहा है उसे एक ना एक दिन होना था, इसलिए तुम खुद को गिल्ट में मत रखो। कहते हुए अर्थ आही के चेहरे को सहलाता है। आही ये सुनकर काफी रिलीफ महसूस करती है और वो ऐसे ही अर्थ के सीने से लगी रहती है। इसी तरह अखिलेश की चिता जल जाती है और वो राख में बदल जाते हैं। अर्थ के चेहरे पर ये देखकर गहरी स्माइल आ जाती है और वो फिर आही को लेकर सीधे पैलेस से बाहर जाने लगता है। आही ये देखकर जल्दी से बोली, मिस्टर हॉट, हम कहाँ जा रहे हैं? जिस काम के लिए आए थे वो पूरा हो गया है आही, इसलिए अब हम वापस जा रहे हैं। अर्थ आही को कार में बिठाते हुए सीधे लहजे में बोला।
जिसे सुनकर आही अर्थ को बस देखती रहती है। वहीं अर्थ आके उसके साइड बैठता है और कार ड्राइव सीधे मुंबई के तरफ मोड़ देता है। वहीं उनके जाने के बाद रघुवेंद्र अपना सर ऊपर करके अखिलेश की राख को देखता है, जिसे देखकर उनकी आंखों में गुस्सा और नफरत भर आता है और वो उस राख को देखते हुए बोले, मैं तुम्हारी मौत का बदला लेकर रहूंगा। अखिलेश, उस लड़की की वजह से आज तुम हमें छोड़कर चले गए, इसलिए अब उस लड़की को भी इस दुनिया से जाना होगा। कहते हुए रघुवेंद्र गुस्से से चिल्लाते हैं। उनकी आंखों में सिर्फ आही की ही गलती दिख रहा था और वो अब आही को जान से मार देना चाहते थे। अगली सुबह मुंबई, डार्क हेवन बंगलो। आही इस समय बेड पर आराम से सो रही थी कि तभी उसका फोन रिंग हुआ, जिसे सुनकर आही इरिटेट नजरों से फोन को घूरती है और बिना देखे पिक करके बोली, तुझे सुबह सुबह चैन नहीं आता क्या, जो तू मुझे सुबह सुबह ही जगह देती है कॉल करके। उसकी बात सुनकर उधर से सांची मुंह बनाकर बोली, कुंभकर्ण की बहन, पहले मेरी बात तो सुन ले कि मैंने क्यों अर्जेंट में कॉल किया है। आही यौन करते हुए बेड पर उठकर बैठ जाती है और अपने मैसी बालों को पीछे करते हुए बोली, ओ किसो बक, क्या बकना है। सांची उधर से थोड़ी एक्साइटेड होते हुए बोली, you know what, हमारे कॉलेज में फिल्मिंग ऑडिशन होने वाला है, जिसमें वो लोग कॉलेज की कुछ गर्ल्स को अपने न्यू मूवी प्रोजेक्ट और मॉडलिंग के लिए सेलेक्ट करेंगे। उद्धरण चिन्ह। आही अब सांची की बातें गौर से सुन रही थी, तो सांची आगे बोली, सो अब मेरे पास उस ऑडिशन में जाने के लिए पासेस है। जैसा कि तूने बताया था कि तुझे एक बार तो फिल्मिंग में जाना ही है, तो अब जल्दी बता कब आ रही है, क्योंकि कल सुबह दस बजे से ये शुरू होने वाला है। आही ये सुनकर कुछ देर चुप रहती है और फिर बेहद एक्साइटेड होते हुए बोली, ओ माय गुडनेस, मैं कल शो आऊंगी ऑडिशन के लिए, क्योंकि पेंटिंग के बाद मुझे अपना करियर इसी में बनाना है। उद्धरण चिन्ह। ये सुनते ही सांची कुछ रुकते हुए बोली, पर क्या तुम्हारे इस पैशन के बारे तुम्हारे डेविल को पता है कि ये तुम्हारा हिडन पैशन है जिसे तुम पाना चाहती हो? आही आही अर्थ का नाम सुनते ही बिल्कुल चुप हो जाती है, क्योंकि उसने आज तक अर्थ से इस पैशन के बारे में जिक्र तक नहीं किया था और अर्थ उसे कभी पब्लिक शो ऑफ के लिए जाने ही नहीं देगा। आही ये सब सोचते हुए अपने दांत चबाते हुए बोली, और अब क्या करूं, मैंने तो उनसे कुछ बताया ही नहीं इस बारे में, क्या मुझे वो जाने देंगे? सांची ये सुनकर तनकर बोली, देख आही, तू कहीं उन्हें छोड़कर भाग नहीं रही जो वो तुझे तेरा पैशन पूरा करने से रोके। और अब तू कब तक घर में बंद रहेगी, उन्हें अब तो तुझ पर ट्रस्ट करके तुझे बाहर आने जाने देना चाहिए।
सांची की बात कहीं ना कहीं आही को बिल्कुल सही लगती है। बीते कुछ दिनों में उसके साथ जो जो हुआ उसे उन सबसे अच्छे से बाहर निकलना था और एक्टिंग उसका हिडन पैशन था, जिसे पूरा करने का अब उसे मौका मिला था, तो अब वो अर्थ से इस बारे में क्लियर बात करेगी। आही ये सोचकर गहरी सांस लेती है और फिर सांची की कॉल कट करके पहले फ्रेश होने जाती है। कुछ देर बाद वो एक ब्लू कलर के स्किन फिट नी लेंथ सिर्फ टी शर्ट में ही रेडी होकर नीचे जाती है। नीचे इस समय डाइनिंग एरिया में हेड चेयर पर अर्थ बैठा कॉफ़ी का शिप लेते हुए फ़ोन यूज़ कर रहा था। आही के चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है अर्थ को देखकर और वो अर्थ के करीब जाकर पीछे से अर्थ के नेक पर हल्के से झुककर किस करते हुए बोली, have a good day mister hot. Arth इस पर आही के हाथ को पकड़कर अपने गोद में बिठाते हुए उसे खामोशी से कुछ देर तक देखता है। आही अर्थ के गोद में अच्छे से सेटल होते हुए अपने कॉफ़ी का एक शिप लेते हुए बोली, मिस्टर हॉट मैं आपसे एक बात कहूँ। अर्थ उसके माथे को धीरे से सहलाते हुए बोला, हम्मम बोलो। आही ये सुनकर गहरी सांस लेती है और फिर हिम्मत करते हुए बोली, वो मुझे फिल्मिंग ऑडिशन के लिए जाना है। कहकर आही जल्दी से अपना सर नीचे कर लेती है। वहीं अर्थ की पकड़ आही के कमर पर बेहद कस जाती है। क्या मान जाएगा अर्थ और दे देगा आज़ादी आही को? वेल कमेंट मी बताना सिया।